Telegram में व्हाट्सएप से भी ज्यादा यूजफुल फीचर होते हैं। आज की डेट में Telegram बहुत ही पॉपुलर मैसेजिंग ऐप बन चुका है। अब ऐसे में अगर आप भी Telegram का यूज करते हैं तो आपको Telegram की जो Secret Settings होती है उसके बारे में पता होना चाहिए। अगर आज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेते हैं और Telegram की 10 गुप्त सेटिंग को सीख लेते हैं तो आप Telegram के एक प्रो यूजर बन जाएंगे। Hello दोस्तों, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको Telegram की 10 Secret Settings के बारे में बताऊंगा जो आप सभी को बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी। बात करते हैं पहली सेटिंग की, तो आपको प्ले स्टोर में जाना है। सबसे पहले आपको Telegram App को अपडेट कर लेना है। इसके बाद ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, आपको इसे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऐसी यूजफुल सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगी जिसे अगर आप ऑन कर देते हैं, इसके बाद आपका Telegram App आपके अलावा कोई भी यूज नहीं कर पाएगा। सिर्फ आप ही चला सकते हैं अपने Telegram App को, आपके अलावा कोई और यूज नहीं कर पाएगा। इस सेटिंग का नाम है पासकोड लॉक, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नीचे में एनेबल पासकोड पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको अपना एक पासवर्ड बना लेना है और इस पासवर्ड को आपको याद भी रखना है। ठीक है, यहां पर फिर से आपको एक बार री इंटर कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर जो हमारा पासवर्ड लॉक है वो सेट हो चुका है। ठीक है, यहां पर जो पासकोड लॉक हमने सेट किया है उसे यहां से आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप यहां पर चाहते हैं फिंगरप्रिंट के जरिए भी आपका Telegram App ओपन हो जाए तो आपको ये फिंगरप्रिंट वाली सेटिंग को ऑन रखना है। अब यहां पर आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, ऑटो लॉक, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे कि यहां पर एक घंटा सेट है तो आपको क्या करना है, इसे एक मिनट सेट करके यहां पर डन कर देना है। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों क्या होगा, जैसे ही आप अपने Telegram App को बंद कर देंगे, एक मिनट के बाद ऑटोमेटिक दोस्तों आपके Telegram App पर लॉक लग जाएगा और कोई भी बंदा आपके Telegram App को यूज नहीं कर पाएगा, आप ही यूज कर पाएंगे। बस आपने जो पासकोड सेट किया है वो पासकोड आपको डालना है तो आपका जो Telegram App है ओपन हो जाएगा, आप आसानी से Telegram चला सकते हैं। अगर आप चाहते हैं लॉक को बंद करना तो नीचे में आपको सेटिंग मिल जाती है टर्न पासकोड ऑफ। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो लॉक यहां से ऑफ भी हो जाएगा। यहां से मैं ऑफ कर देता हूं, आप देख सकते हैं लॉक यहां पर ऑफ हो चुका है। दूसरी सेटिंग की मदद से Telegram में आपका मोबाइल नंबर जिसे आप चाहोगे उसी को दिखाई देगा, जिसे आप नहीं चाहोगे नहीं दिखाई देगा। इसके लिए आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद यहां पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी सेटिंग में आना है। यहां पर आपको मोबाइल नंबर वाली सेटिंग पर क्लिक करना है। तो यहां पर यह डिफॉल्ट एवरीबॉडी पर सेट होता है। इसका मतलब यह है कि आपका मोबाइल नंबर हर किसी को दिखाई देगा Telegram में। अगर आप इसे my contact पर सेट कर देंगे तो जितने भी मोबाइल नंबर आपने अपने मोबाइल में सेव कर रखे हैं उन लोगों को आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा Telegram में। ठीक है, अब अगर आप ये चाहते हैं कि जो मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं उनमें से भी कुछ ही लोगों को आपका मोबाइल नंबर दिखाई दे और आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने भी नंबर सेव है उनमें से आप कुछ लोगों से हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, ऑलवेज अलाउ, नेवर अलाउ। अगर आप अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से किसी किसी को ही अपना मोबाइल नंबर दिखाना चाहते हैं, कुछ ही लोगों को दिखाना चाहते हैं, तो ऑलवेज अलाउ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर और आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको इस तरह से बंदों को सेलेक्ट कर लेना है जिन जिन लोगों को आप दिखाना चाहते हैं, और आपको यहाँ पर राइट के निशान पर क्लिक कर देना है। ये सेट हो गया। यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं मोबाइल नंबर को दोबारा से इस तरह से, ठीक है। आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट से आप कुछ लोगों से हाइड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऐड पर क्लिक करना है, इस तरह से सेलेक्ट करके राइट के निशान पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इसे नोबडी पर सेट कर देंगे तो आपका मोबाइल नंबर Telegram में किसी को भी दिखाई नहीं देगा, कोई बंदा देख नहीं पाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग मिलती है कि आपका मोबाइल नंबर अगर कोई सर्च करता है Telegram में तो आपकी प्रोफाइल मिलना चाहिए या नहीं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर अगर आप इसे एवरीबॉडी पर सेट करेंगे तो कोई भी बंदा आपका मोबाइल नंबर सर्च करके आपकी प्रोफाइल तक पहुंच जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर आपको my contact का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप इसे सेट कर सकते हैं। My contact में भी आपको यहाँ पर एक्सेप्शन का ऑप्शन मिलता है, ऑलवेज अलाउ, यहाँ पर भी आप ऑलवेज अलाउ में कुछ लोगों को सेट कर सकते हैं जिसे आप चाहते हैं। ये सारी सेटिंग करने के बाद आपको ऊपर राइट के निशान पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो प्राइवेसी हमने फोन नंबर पर सेट की है वो सेट हो चुकी है। दूसरी सेटिंग की मदद से आप अपने Telegram अकाउंट को हैक होने से बचा सकते हैं। कोई भी हैकर आपके Telegram अकाउंट को हैक नहीं कर पाएगा। इसके लिए आपको Telegram में एक Secret Setting को ऑन करना होगा। आपको ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको Telegram की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, टू स्टेप वेरिफिकेशन। ये सेटिंग डिफॉल्ट ऑफ होती है, आपको इसे ऑन कर लेना है। जैसे आप इसे ऑन कर लेंगे तो किसी का बाप दादा भी आपका Telegram अकाउंट हैक नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है टू स्टेप वेरिफिकेशन पे और आपको यहाँ पर सेट पासवर्ड पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और इस पासवर्ड को आपको लिख के भी रखना है। आगे आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, कहां पर जरूरत पड़ेगी, कैसे पड़ेगी, मैं भी आपको बता दूंगा। तो यहां पर मैं पासवर्ड सेट कर लेता हूं। पासवर्ड टाइप करने के बाद आपको यहां पर इस एरो पर क्लिक करना है, फिर से यहां पर आपको री एंटर कर देना है पासवर्ड। इसके बाद आपको यहां पर एरो पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक हिंट पासवर्ड भी सेट कर देना है। अगर आप पासवर्ड भूल जाए तो कभी-कभी यहाँ पर Telegram हमसे हिंट पासवर्ड भी मांगता है, तो यहाँ पर आप कुछ लिख दीजिए और ऐसा लिखिए जो आपको याद रहे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इंडियन लिख देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको तीर के आइकॉन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना रिकवरी ईमेल भी ऐड कर देना है, ताकि अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप ईमेल के जरिए रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना एक ईमेल एड्रेस ऐड कर देता हूँ और यहाँ पर तीर के आइकॉन पर क्लिक कर देता हूँ।
इसके बाद दोस्तों जो ईमेल एड्रेस हमने ऐड किया है उसके ऊपर दोस्तों एक कोड आएगा, वो कोड को यहाँ पर इंटर करना होगा। तो जल्दी से मैं इंटर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे मेल आ चुका है, इसके अंदर कोड है। अब ये कोड वहां पर Telegram में हमें ऐड करना है। कोड मैंने ऐड कर दिया, वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर नीचे रिटर्न टू सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से आप अपना जो पासवर्ड आपने सेट किया है उसे चेंज कर सकते हैं, पासवर्ड को ऑफ कर सकते हैं, रिकवर ईमेल ऐड जो किया है आपने उसे आप चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो हमारा टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो ऑन हो चुका है, ठीक है। अब ये सेटिंग ऑन हो गई। अब क्या होगा दोस्तों, अगर आप इस नंबर से, जो नंबर आपने लॉगिन कर रखा है Telegram से, आपने ये नंबर अगर किसी और मोबाइल में आप Telegram अकाउंट बनाते हैं इसी नंबर से, यानी कि आपने कोई नया मोबाइल खरीदा या आप अपने लैपटॉप में यूज करना चाहते हैं Telegram, तो वहां पर दोस्तों आपको वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो डालना होगा। जो पासवर्ड हमने यहाँ पर ऐड किया है वो पासवर्ड भी आपको डालना होगा, तो ही आपका अकाउंट लॉगिन होगा, नहीं तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है, इसलिए आप पासवर्ड और ईमेल एड्रेस जरूर ऐड कीजिए और उसे लिख के रखिए ताकि फ्यूचर में आपको कभी भी कोई दिक्कत ना आए। चौथी सेटिंग की मदद से आपका ऑनलाइन स्टेटस और लास्ट सीन आप जिसे चाहोगे उसी को दिखेगा, जिसे नहीं चाहोगे नहीं दिखेगा। ये सेटिंग आपको यहीं पर मिल जाती है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले सेक्शन में। सेटिंग का नाम है लास्ट सीन एंड ऑनलाइन, आपको इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अगर आपने यहां तक वीडियो को देख लिया है तो यार कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पर लिख दीजिए वेरी नाइस, एक कमेंट जरूर कर देना। तो यहां पर दोस्तों ये डिफॉल्ट एवरीबडी पर सेट होता है, इसका मतलब आपका लास्ट सीन और ऑनलाइन सभी लोगों को दिखाई देगा। अगर आप इसे my contact पर सेट कर देंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं अपने मोबाइल में उन्हीं लोगों को आपका लास्ट सीन और ऑनलाइन दिखाई देगा। अगर आप my contact में भी प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको नीचे दो सेटिंग देखने के लिए मिल जाती है। ऑलवेज शेयर विथ, अगर आप चाहते हैं जो नंबर आपने सेव कर रखे हैं उनमें से भी एक बंदे को, दो बंदों को, दस बंदों को ही आपका ऑनलाइन स्टेटस और लास्ट सीन दिखाई दे, तो आपको यहाँ पर ऑलवेज शेयर विथ पर यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर बंदों को सेलेक्ट कर लेना है आपको, तो उन्हीं लोगों को आपका जो लास्ट सीन और ऑनलाइन दिखाई देगा। और अगर आप नहीं चाहते, यानी कि जो नंबर आपने सेव कर रखे हैं उनमें से आप एक बंदे से हाइड करना चाहते हैं, दो चार दस बंदों से हाइड करना चाहते हैं अपना लास्ट सीन और ऑनलाइन, तो आपको यहाँ पर नेवर शेयर विथ पर क्लिक करना है, बंदों को सेलेक्ट कर लेना है, राइट के निशान पर क्लिक कर देना है। इस तरह से यहाँ पर आप इन्हें डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आप ये सारी सेटिंग कर लीजिए। अगर आप इसे नोबडी पर सेट कर देंगे तो आपका जो लास्ट सीन और ऑनलाइन है वो किसी को भी दिखाई नहीं देगा। नोबडी में भी दोस्तों आपको यहाँ पर ऑलवेज शेयर विथ का ऑप्शन मिल जाता है। ये सारी सेटिंग करने के बाद राइट के निशान पर क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दीजिए, तो यहाँ पर हमारी सेटिंग सेट हो चुकी है। पांचवी सेटिंग की मदद से दोस्तों Telegram में आप जिसे चाहोगे वही आपको कॉल कर सकता है, जिसे नहीं चाहोगे नहीं कर पाएगा। यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाती है कॉल्स वाली, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले सेक्शन में आपको कॉल वाली सेटिंग को ओपन कर लेना है। ये डिफॉल्ट एवरीबडी पर सेट होता है, यानी कि आपको Telegram में कोई भी बंदा कॉल कर सकता है।
अगर आप इसे my contact पर सेट कर देंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं अपने मोबाइल में वही लोग आपको कॉल कर सकते हैं। अब my contact पर भी अगर आप प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो आपको ऑलवेज अलाउ नेवर अलाउ का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में से अगर आप चाहते हैं दो तीन बंदे ही आपको कॉल कर पाए तो आपको ऑलवेज अलाउ पर यहाँ पर ऐड यूजर पर क्लिक करके उन्हें सेट कर देना है। अगर आप चाहते हैं आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में से कुछ ही लोग आपको कॉल ना कर पाए तो आपको नेवर अलाउ पे क्लिक करके उन लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप इसे नोबडी पर सेट कर देंगे तो Telegram पर आपको कोई भी कॉल नहीं कर पाएगा। नोबडी पर भी दोस्तों आपको यहाँ पर ऑलवेज अलाउ का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं एक बंदे को यहाँ पर सेलेक्ट कर लूंगा तो सिर्फ एक ही बंदा मुझे Telegram पर कॉल कर पाएगा, इसके अलावा कोई भी कॉल नहीं कर पाएगा। यहां से आप इसे इस तरह से डिलीट भी कर सकते हैं। सारी सेटिंग करने के बाद ऊपर आपको राइट के निशान पर क्लिक कर देना है तो आपकी कॉल पर भी प्राइवेसी सेट हो जाएगी। छठी सेटिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई सारे लोग हमें फालतू के ग्रुप में, फालतू के चैनल्स में ऐड कर लेते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई भी बंदा आपकी मर्जी के बिना आपको अपने ग्रुप या चैनल में ऐड ना कर पाए तो आप ग्रुप और चैनल के लिए भी प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग मिल जाती है ग्रुप्स एंड चैनल। ये सेटिंग आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाली सेटिंग में ही मिलेगी, आपको इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा एवरीबडी का, यानी कि सभी लोग आपको अपने ग्रुप और चैनल में ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसे my contact पर सेट कर देंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं अपने मोबाइल में, सिर्फ वही लोग कोई ग्रुप या चैनल क्रिएट करते हैं तो आपको अपने ग्रुप और चैनल में ऐड कर पाएंगे। लेकिन अगर आप my contact पर भी प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो आपको यहां पर ऑलवेज अलाउ का ऑप्शन मिलता है। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे, जिन जिन लोगों को सेलेक्ट करेंगे यही लोग आपको अपने ग्रुप और चैनल में ऐड कर पाएंगे। अगर आप नेवर अलाउ पर क्लिक करेंगे, यहां पर आप जिन जिन लोगों को सेलेक्ट करेंगे ये लोग आपको अपने ग्रुप और चैनल में ऐड नहीं कर पाएंगे। ये सारी सेटिंग करने के बाद ऊपर आपको राइट के निशान पर क्लिक कर देना है तो आपके ग्रुप और चैनल पर भी प्राइवेसी सेट हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, इतनी अच्छी अच्छी सेटिंग आपको बता रहा हूं तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दो यार, और अभी के अभी इस वीडियो को शेयर कर दो अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में। सातवीं सेटिंग की मदद से आप अपने मोबाइल के इंटरनेट को जल्दी खत्म होने से बचा सकते हैं और अपने मोबाइल को हैंग होने से भी बचा सकते हैं। Telegram में कई सारे फोटोज वीडियोस हमें आते हैं जो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाते हैं। इससे होता यह है कि हमारा इंटरनेट यूज होता है, बैटरी भी जल्दी खत्म होती है और इंटरनेट जल्दी खत्म हो जाता है। इसके साथ साथ सारी फोटो वीडियो हमारी गैलरी में सेव हो जाती है, जिस वजह से स्टोरेज फुल होता है और मोबाइल हैंग करता है। तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग चेंज करना है, तो यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी डेटा एंड स्टोरेज, आपको इसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर ऑन है। ऑटोमेटिक मीडिया डाउनलोड, आपको इन तीनों ही को ऑफ कर देना है। ये तीनों आप ऑफ कर देंगे तो कोई भी वीडियो, कोई भी फोटो ऑटोमेटिक Telegram में डाउनलोड नहीं होगी। आप जब डाउनलोड करेंगे तो ही डाउनलोड होगी। आठवीं सेटिंग की मदद से आप Telegram में देख सकते हैं कि आपने जब से अकाउंट क्रिएट किया है अभी तक आपने किन किन लोगों को ब्लॉक कर रखा है, आप उन्हें देख सकते हैं। अगर आप अनब्लॉक करना चाहते हैं तो दोबारा से अनब्लॉक भी कर सकते हैं और अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो ब्लॉक भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पर पहले नंबर पर आपको सेटिंग मिलेगी ब्लॉकेड यूजर, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर वो सारी लिस्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगी जिन जिन लोगों को आपने Telegram में ब्लॉक किया होगा। यहाँ पर मैंने एक भी बंदे को Telegram में ब्लॉक नहीं किया, इसलिए यहाँ पर कोई भी शो नहीं हो रहा है। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो आपको ब्लॉक यूजर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको उस बंदे को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप ब्लॉक करना चाहते हैं, ब्लॉक यूजर पर क्लिक कर देना है, वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पर इसे अनब्लॉक करना है तो यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, अनब्लॉक यूजर पर क्लिक करना है, तो ये अनब्लॉक भी हो जाएगा। नौवीं सेटिंग की मदद से आपकी Telegram की प्रोफाइल आप जिसे चाहोगे उसी को दिखाई देगी, जिसे नहीं चाहोगे नहीं दिखाई देगी। आपने Telegram डीपी पर कोई फोटो लगाया है या वीडियो, उस पर आप प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग्स में आ जाना है, यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी प्रोफाइल फोटोज एंड वीडियोस, आपको इसे ओपन करना है। ये डिफॉल्ट एवरीबॉडी पर सेट होता है, इसका मतलब ये है कि आपकी डीपी हर किसी को दिखाई देगी। और यहाँ पर आपको नेवर अलाउ का भी ऑप्शन मिलता है एवरीबॉडी के अंदर। अगर आप यहाँ पर जिन जिन लोगों को सेलेक्ट कर लोगे उनको आपकी प्रोफाइल दिखाई नहीं देगी, ठीक है। अगर आप इसे my contact पर सेट कर देंगे तो आपकी प्रोफाइल सिर्फ उन्हीं लोगों को दिखाई देगी जिनके मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं। और अगर आप my contact पर भी प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑलवेज अलाउ का ऑप्शन मिलता है। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे, जिन जिन लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे सिर्फ उन्हीं लोगों को आपकी प्रोफाइल दिखाई देगी। यहाँ पर आपको नेवर अलाउ का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप जिन जिन लोगों को सेलेक्ट करेंगे उन लोगों को आपकी प्रोफाइल दिखाई नहीं देगी। ये सारी सेटिंग करने के बाद आपको राइट निशान पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी डीपी पर प्राइवेसी सेट हो जाएगी। आखिरी सेटिंग के लिए आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आ जाना है, यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी फॉरवर्डेड मैसेजेस, आपको इसे ओपन करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप फॉरवर्डेड मैसेज पर भी प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। जैसे कि हमने किसी को मैसेज किया और वो बंदा हमारे मैसेज को आगे किसी को अगर फॉरवर्ड करता है तो उस पर भी आप प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। और अगर हमारे मैसेज को कोई बंदा फॉरवर्ड करता है तो दोस्तों उस मैसेज के साथ में हमारा अकाउंट भी लिंक हो जाता है, उस पर हमारा अकाउंट टैग हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉरवर्डेड मैसेज फ्रॉम मेरा नाम लिखा हुआ है।
इस तरह से मैसेज पर दोस्तों ये हमारा नाम शो होता है। तो यहाँ पर आप प्राइवेसी सेट कर सकते हैं कि आपका मैसेज कौन फॉरवर्ड कर पाए और कौन ना कर पाए। तो अगर आप इसे एवरीबॉडी पर सेट करेंगे तो आपके मैसेज को कोई भी फॉरवर्ड कर सकता है। अगर आप इसे माय कॉन्टैक्ट पर सेट करेंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने सेव कर रखे हैं वही लोग आपके मैसेज को फॉरवर्ड कर पाएंगे। माय कॉन्टैक्ट पर भी आप यहाँ पर प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। आपको ऑलवेज अलाउ, नेवर अलाउ का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इसे नोबडी पर सेट कर देंगे तो कोई भी बंदा आपके मैसेज को फॉरवर्ड नहीं कर पाएगा। यहां पर भी दोस्तों आपको ऑलवेज अलाउ का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। सारी सेटिंग करने के बाद आप यहां पर राइट निशान पर क्लिक कर दीजिए तो फॉरवर्ड मैसेज पर भी आपकी प्राइवेसी सेट हो जाएगी। तो ये थी दोस्तों Telegram की 10 गुप्त सेटिंग्स। अगर आप गूगल मैसेज ऐप की 10 गुप्त सेटिंग्स सीखना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देखिए। अगर आप व्हाट्सएप डीपी की 5 गुप्त सेटिंग सीखना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को शेयर कर दो यार व्हाट्सएप फेसबुक पर, वीडियो को लाइक कर दो और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.